Now let us check our next problem. हमें एक सिग्नल गिवन है और हमें क्या करना है, हमें इस सिग्नल को डिफरेंशिएट भी करना है और हमें क्या करना है, इंटीग्रेट भी करना है। डिफरेंशिएट करने के बाद जो फिगर हमें मिलेगी वो भी हमें बतानी है और इंटीग्रेट करने के बाद जो फिगर मिलेगी वो भी हमें बतानी है। तो आइए सबसे पहले हम अपने सिग्नल को क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं। सो सी द सॉल्यूशन। तो ये जो सिग्नल है ये जीरो से स्टार्ट है। तो अगर हम इस सिग्नल को क्या करें, डिफरेंशिएट करें, तो आपको पता है कि यहाँ पर अब्रप्ट डिस्कंटिन्यूटी आपके पास अपवर्ड डायरेक्शन में है, ये डाउनवर्ड में है, ये अपवर्ड में है, ये डाउनवर्ड में है, ये अपवर्ड में है, ये डाउनवर्ड में है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, ये जो हमारा सिग्नल स्टार्ट हुआ है ये जीरो से स्टार्ट हुआ है, मतलब यहाँ तक सिग्नल आपके पास क्या है, जीरो है, ये जीरो है, ये सिग्नल यहाँ पे जीरो है। और फिर जीरो पे क्या हुआ है, इसकी वैल्यू में ये इंक्रीमेंट हुआ है, जीरो में इसकी वैल्यू में ये इंक्रीमेंट हुआ है यहाँ पे ऐसे, सही है। तो देखिए अगर हम इस सिग्नल को डिफरेंशिएट करते हैं, अगर हम इस सिग्नल को डिफरेंशिएट करें तो इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे एक्स डैश ऑफ टी। तो हमें जो इम्पल्स मिलेगी जीरो पे, हमें जो इम्पल्स मिलेगी इसकी स्ट्रेंथ हमारे पास वन होगी, वन पे हमें जो इम्पल्स मिलेगी इसकी स्ट्रेंथ हमारे पास क्या होगी, माइनस टू, ठीक है। उसके बाद टू पे जो हमें मिलेगी वो प्लस टू। तो अब आप यहाँ पे ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, टू पे ये टू, और फिर थ्री पे क्या रहेगा आपके पास, माइनस टू, उसके बाद फोर पे फिर क्या रहेगा आपके पास, फोर पे दिस इज टू और एंड सो ऑन। फाइव पे क्या रहेगा आपके पास, दिस इज माइनस टू। बताइए पूरी क्लास में किसी भी स्टूडेंट को कोई भी डाउट? तो आई होप दोस्तों यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई भी डाउट नहीं होगा। तो ये इस तरह से ऐसे जा रहा है, इस तरह से, तो ये भी आपके पास सिग्नल ऐसे चला जाएगा। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इसको मैथमेटिकल फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। तो ध्यान दीजिए, अगर हम यहाँ पे x डैश ऑफ टी को लिखना चाहें मैथमेटिकल फॉर्म में तो कैसे लिखोगे बताइए। ये इंपल्स जीरो पे है तो जीरो के लिए आप क्या लिखते हैं, डेल्टा ऑफ टी, ठीक है। प्लस वन पे बनी हुई है तो क्या लिखते हैं, delta of T minus one. Plus two पे बनी है तो क्या लिखते हैं, delta of T minus two. Plus three पे बनी है तो क्या लिखते हैं, delta of T minus three. Plus four पे बनी है तो क्या लिखते हैं, delta of T minus four, सही है। इसका जो स्ट्रेंथ है वो हमारे पास क्या है, वन है, तो यहाँ पे वन आ गया। ये आपके पास क्या है, माइनस टू है। फिर आपके पास क्या है, ये प्लस टू है, ये माइनस टू है, ये आपके पास क्या है, प्लस टू है, and this is and so on. Clear है। तो यहां से हमें क्या मिल जाएगा, यहां से हमें एक्स ऑफ टी मिल जाएगा। तो एक्स ऑफ टी हमारे पास कितना आ जाएगा, x of t is nothing but this is u of t, x of t is this is u of t minus twice u of t minus one plus में twice u of t minus two minus में twice u of t minus three plus में twice u of t minus four and so on. और अगर मान लीजिए हमें इस सिग्नल को इंटीग्रेट करना होता, क्या करना होता, इंटीग्रेट, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि y of t किसके बराबर है, this is integration minus infinity से लेकर t, this is x of tau d tau. तो बताइए y of t हमारे पास कितना आ जाता, तो यहाँ से हमारे पास y of t हमारे पास हो जाता, तो मैं इसको लिख देता हूँ, यू टी को इंटीग्रेट करोगे तो क्या मिलेगा, आर टी। तो ये हमारे पास हो जाता are of T minus में two, R of T minus one plus में two, R of T minus two minus में two, R of T minus three. तो इस तरह से हमें यहाँ पे सिग्नल मिल जाता, ठीक है। Are of T minus में two R of t minus one plus में two R of t minus two minus में two R t minus three plus में two R of t minus four and so on. अब मुझे क्या करना है, इस सिग्नल को प्लॉट करना है। तो देखिए स्टार्टिंग पॉइंट तो सबको पता ही है, zero one two three four and so on. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार्टिंग पॉइंट है हमारे पास जीरो, स्टार्टिंग पॉइंट हमारे पास है प्लस वन, स्टार्टिंग पॉइंट हमारे पास है plus two, plus two, starting point है हमारे पास कितना, प्लस थ्री। इसी में पता चल जाएगा कि वेवफॉर्म कैसे बनेगी। स्लोप देख लेते हैं एम, ये आपके पास इसका स्लोप कितना है, वन है, यहाँ पे वन है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट में आपके पास स्लोप कितना है, माइनस टू है। तो नेक्स्ट में आपके पास स्लोप कितना है, माइनस टू। इसके बाद नेक्स्ट इंटरवल में स्लोप कितना है, प्लस टू है, ये आपके पास प्लस टू आ गया। नेक्स्ट इंटरवल में स्लोप आपके पास कितना है, माइनस टू है, कितना है, माइनस टू, तो ये आपके पास माइनस टू आ गया एंड सो ऑन, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे इस सिग्नल का इंटीग्रेटेड वर्जन हम यहाँ पे बनाएंगे। ये एक्स एक्सिस आपके पास स्मॉल टी है, तो आपको ये तो पता ही है, ये आपके पास जीरो है, ये आपके पास वन है, ये आपके पास टू है, ये आपके पास थ्री है, ये आपके पास फोर है। So this is zero, this is one, two, three and four, सही है। अब देखो ये आपके पास स्लोप क्या है, वन है, तो इसको मैं यहाँ पे डॉटेड लाइन से ऐसे बना देता हूँ। तो ये आपके पास यहाँ पे ये वन है। तो देखिए पहले में स्लोप है वन, आप सबको पता है कि स्लोप क्या होता है, स्लोप होता है आपके पास change in y axis divide में चेंज इन एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस में जो चेंज है, ये जो चेंज है आपके पास, ये कितना है, वन यूनिट है। तो एक्स एक्सिस में चेंज है वन और स्लोप आपको पता है कितना वन है। तो बताओ स्लोप आपके पास वन कब आएगा, जब वाई एक्सिस में भी कितने का चेंज होगा आपके पास वन का। तो देखिए ध्यान से, तो ये आपके पास वन का चेंज हो गया वाई एक्सिस में, ये वन का चेंज हो गया वाई एक्सिस में। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे। तो वन माइनस में टू क्या होता है, माइनस वन। तो अब सिग्नल का स्लोप क्या आएगा, माइनस वन। फिर आपके पास माइनस वन प्लस में टू क्या होता है, प्लस वन। तो इसी तरह से ये plus one minus one plus one minus one, इस तरह से हमारा जो सिग्नल है वो हमारे पास क्या रहेगा, कंटिन्यू रहेगा। समझ पा रहे मेरी बात? तो दोस्तों ये जो मैंने आपको मेथड बताया है, इसमें मैंने आपको क्या बताया कि जब आप सिग्नल को डिफरेंशिएट करेंगे तो वो कैसा नजर आएगा, उसको मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिखते हैं, और जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो आपको जो सिग्नल नजर आएगा वो आपको इस तरह से नजर आएगा। समझ पा रहे हैं मेरी बात? अब मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको रब कर देता हूँ, और रब करने के बाद जो मैंने आपको सेकंड मेथड बताया ना कि हम एरिया से भी इसको डायरेक्टली प्लॉट कर सकते हैं, तो उसमें क्या है, हमें कम टाइम लगेगा। ये तो खैर मैंने डिफरेंशिएट करके आपको बताया, आपके बहुत सारे फंडे क्लियर हो गए होंगे, आपके डाउट सारे क्लियर हो गए होंगे। अब मैं आपको एक इजी मेथड बताता हूँ कि इंटीग्रेट अगर आप डायरेक्टली करना चाहें, अगर आपके पास स्टेप की फॉर्म में सिग्नल गिवन है तो आप किस तरह से कर सकते हैं।
Now let us take the second method. अब हम यहाँ पे सेकंड मेथड के बारे में बात करते हैं। तो सेकंड मेथड में हमने आपको क्या बताया, एरिया निकालना होता है। तो अगर आप इसका एरिया निकालोगे तो आपके पास इसका एरिया कितना आएगा, विड्थ आपके पास कितनी है वन, हाइट कितनी है वन, तो इसका एरिया आपके पास कितना आ गया, ए लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, एरिया इसका आ गया वन। जब इसका एरिया निकालोगे तो ये आपके पास कितना आएगा, इसका एरिया आएगा माइनस वन, ठीक है, फिर इधर प्लस वन, इधर माइनस वन। तो हमें पता है कि इनका जो एरिया है वो आपके पास क्या रहा है, प्लस वन माइनस वन आता जा रहा है, है ना। <clears throat> तो आपको हमने क्या बताया था कि जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे, सो माइनस इन्फिनिटी से लेकर t, this is x of tau d tau, तो ये आपके पास वाई एक्सिस है, ये आपके पास क्या है, एक्स एक्सिस है, स्मॉल टी, ठीक है। तो ये आपके पास जो इंस्टेंट है ये आपके पास वन हो गया, ये इंस्टेंट आपके पास क्या हो जाएगा टू, ये इंस्टेंट आपके पास क्या हो जाएगा थ्री, ये इंस्टेंट क्या हो जाएगा फोर, ये क्या हो जाएगा फाइव। तो सबसे पहले इंस्टेंट लिख लेते हैं, ये जीरो हो गया हमारे पास, ये वन हो गया हमारे पास, ये टू हो गया हमारे पास, ये थ्री हो गया हमारे पास, ये फोर हो गया हमारे पास, ये फाइव हो गया। तो जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो ये रैंप ऊपर बनेगा, और जैसा कि मैंने आपको बताया था एरिया जो है वो आपका एम्पलीट्यूड बताएगा। ये आपके पास कितना हो गया, प्लस वन हो गया। तो इस प्लस वन को हम यहाँ पे अलग से लिख लेते हैं। उसके बाद एरिया क्या है, माइनस वन, तो ये माइनस वन <clears throat> तो इसका मतलब क्या है, अभी आपके पास कितना आ जाएगा, ये माइनस वन, ठीक है, ये जीरो हो गया, ये आपके पास कितना हो गया जीरो। उसके बाद आपके पास क्या है, जीरो के बाद plus one, so this is plus one. तो अब आपके पास ये प्लस वन होगा, फिर उसके बाद ये minus one, plus one, minus one, plus one, minus one. तो आपके पास जो ग्राफ बनेगा वो ये बनेगा। अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो ग्राफ है वो एग्जैक्टली हमारे पास सेम ग्राफ है जो हमने सेकंड मेथड से हमने किया था। तो आई होप दोस्तों ये जो मैंने आपको क्वेश्चन कराया ये आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। तो इसमें मैंने क्या किया है, पहले मैंने इस क्वेश्चन में डिफ्रेंशिएट किया, डिफ्रेंशिएट करने के बाद मैथमेटिकल फॉर्म में लिखा, उसके बाद मैंने इसको क्या किया, इंटीग्रेट किया, तो वो यूटी की फॉर्म में आ गया। फिर उसको एक बार और जब इंटीग्रेट करोगे मैथमेटिकल फॉर्म में तो वो हमारे पास क्या बन गया था, रैंप। तो मैंने उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट किया और फिर मैंने आपको एरिया वाले मेथड से बताया। तो इस वाले मेथड से आपका जो हार्डली जो टाइम लगेगा वो तीस सेकंड के आसपास लगेगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर वो इंटीग्रेशन कह रहा है तो आप डायरेक्टली इस मेथड को क्या करें, फॉलो करें।